नमस्ते, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज एक बहुत बड़ी मैनिफेस्टेशन की सक्सेस स्टोरी आई है मेरे पास में। वो मैं स्टोरी वाले चैनल पर शेयर करूँगी, पर यहाँ पे मैं मेथड शेयर कर रही हूँ। हो ओ पोनो पोनो अपने लिए उन्होंने की और Self love किया। इससे हुआ क्या, उनका एक रिश्ता था, एक रिश्ता इन द सेंस कि पहले चार साल का उनका रिलेशन था अपने पार्टनर के साथ में, और उसके बाद उनकी लव मैरिज हुई है। बहुत ज़्यादा नेगेटिव माहौल में, बहुत मुश्किलों से लड़ लड़ करके, इधर के भी मम्मी पापा को मना के, उधर के भी मम्मी पापा को मना करके, फिर ऐसे में वो शादी हुई और एक साल के अंदर अंदर वो शादी खराब होनी स्टार्ट हो गई। यानी कि लव मैरिज हुई एक तो बहुत ही मुश्किल से हुई थी, और उसके बाद में वहां पर मिसअंडरस्टैंडिंग्स, लड़ाइयाँ, छोटी छोटी बातों के ऊपर नेगेटिविटी, मतलब रिश्ता इस लेवल तक खराब हो चुका था। ये मैं लास्ट ईयर की आपको बात बता रही हूँ। अब तो खैर वहां पर सारी चीजें अच्छी हैं, मतलब एक साल तक प्रोसेस पर काम किया गया, बहुत पेशेंस रखा है इन्होंने। तो ये प्रोसेस जो मैं अभी आपके साथ शेयर करूंगी, तो यहाँ पर दो चीजें इनकी मैनिफेस्ट हुई हैं। एक तो अपनी ही शादीशुदा जिंदगी बहुत ज्यादा ब्यूटीफुल, और दूसरा ये जॉब की पूरी जो प्रिपरेशन थी उसको छोड़ चुके थे। अब इनके जो जॉब का एग्जाम है वो भी क्लियर हो गया है। तो इनकी जो शादी का एक साल का टाइम था ना, उस बीच में इन्होंने अपनी जॉब की प्रिपरेशन को पूरी तरीके से छोड़ दिया था। उन्होंने अपनी पर्सनल जो चीज़ें, अपनी आइडेंटिटी है वो मुझे हाइड करने के लिए बोला, इसलिए मैं आपके सामने या, ना तो यहाँ शेयर कर पाऊंगी और ना ही जब मैं सक्सेस स्टोरी आपके साथ शेयर करूंगी तो वो ही कर पाऊंगी, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप बोलते हो कि आपकी प्राइवेसी मुझे मेंटेन रखनी है, यहाँ पर नहीं बोलना है किसी को आपका नाम, तो मैं बिल्कुल नहीं बोलती हूँ ना मैं ये बताती हूँ। बस इतना बता सकती हूँ कि फीमेल की सक्सेस स्टोरी है और इनके दोनों चीजें ठीक हो गई हैं। ठीक है, जो राइटिंग में इन्होंने भेजी है वो आप सक्सेस स्टोरी वाले चैनल पे सुन लीजिएगा। दोनों चीजें, एक तो मैरिड लाइफ बहुत ज्यादा ब्यूटीफुल हो गया, मतलब Relationship है ना इतना तगड़े वाला अच्छा हो गया है कि आप सुनोगे तो हैरान नहीं हो जाओगे जब उनकी सक्सेस स्टोरी सुनोगे। और दूसरी इनके जो गवर्नमेंट जॉब की जो प्रिपरेशन इन्होंने बिल्कुल ही छोड़ दी थी, उसके बाद ही तुरंत ही फिर जब मैंने उनको बोला कि ये करना है तो उन्होंने करना शुरू किया। आप में से बहुत सारे लोग हैं जिनसे मेरी बात होती है, बहुत बार मैं उन्हें मेथड सजेस्ट करती हूँ, बहुत बार Self love, बहुत बार ho'oponopono प्रेयर, तो डिपेंड कि किस तरीके का इशू है, तो उसी में से ये बात निकल करके आई थी। तो मैंने उनको बोला था कि आप ho'oponopono प्रेयर करो और Self love करो, बिल्कुल निश्चिंत हो जाओ। फैमिली में अगर डिवोर्स की बात आती है या नेगेटिव बात होती है, क्योंकि वो केस ऐसा हो गया था कि बात अब ऐसे चलने लगी थी कि ये नहीं बन रहा है तो चलो खत्म करते हैं इसको। लेकिन मैंने उनको अपनी थ्री को पूरी तरीके से अवॉइड करने के लिए बोल दिया था। मैंने कहा नहीं, आपको इस चीज के ऊपर ध्यान देना है और आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से पॉजिटिव रहना है।
अपने ऊपर काम करना है। दिन में दो बारी मैंने इनको कहा था पाँच पाँच मिनट के लिए oponopono प्रेयर करने के लिए, एक बारी आप सुबह कर लो, एक बारी आप रात को सोने के पहले कर लो। और जो भी नेगेटिविटी है, नेगेटिव एनर्जी है, आज घर में किसी ने कुछ बोल दिया, आज हस्बैंड के साथ में कोई बात हो गई, तो आपको अपनी तरफ से लड़ाई को ना तो बढ़ने देना है और ना ही आपकी तरफ से कोई लड़ाई होनी चाहिए। आप शांत रहो, बस थ्री देखो, मुस्कुराओ और हट जाओ, ठीक है। इनको मैंने पूरी तरह से कहा था कि थ्री को पूरा ignore करना है, तो ये मेथड के बीच में ही आता है। अगर आपकी भी थ्री खराब है तो आप उसको पूरी तरीके से ignore कीजिए। आपकी तरफ से पूरा ऐसा बना लीजिए माहौल कि आपकी तरफ से कोई लड़ाई नहीं होगी और आप कोई लड़ाई में हिस्सेदारी भी नहीं लोगे। आप शांत रहोगे, दूर रहो, लड़ाई झगड़े से दूर रहो, ठीक है। इसके बाद मैंने इनको कहा था कि आप ज्यादा से ज्यादा कोशिश करो कि उसी घर के अंदर खुश रहना शुरू करो और दो बारी दिन में oponopono प्रेयर करो और Self love करो। जितना आप अपने आप से प्यार कर सकते हो वो करो। पढ़ाई शुरू कर दो वापस से, प्रिपरेशन वापस से शुरू कर दो और प्रिपरेशन को लेकर के आप ग्रैटिट्यूड करना शुरू कर दो कि मेरा एग्जाम क्लियर हो चुका है। और जितना ज्यादा हो सके Self love को आप अपने अंदर बढ़ाओ, अपनी केयर करो, अपने माइंड की केयर करो, अपने शरीर की केयर करो, अपनी हेल्थ की पूरी केयर करो। इस एरिया में आप काम करना शुरू करो और कोशिश करो आप हंसते मुस्कुराते रहो घर पे, ठीक है। तो ये हो गई सारी चीजें जहां पर दो बारी मैंने इनको कहा कि oponopono प्रेयर आपको करनी है और एक बार मैंने इनको कहा था कि आप ना जो Self love है ना उसकी प्रैक्टिसेस के अंदर ना जितनी ज्यादा हो सके ना अपनी स्माइल ऐड करो, खुशी ऐड करो। जैसे आपको रहना अच्छा लगता है ना वैसे बस खुश हो करके रहना शुरू करो और थ्री को अवॉइड करो, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें मिल करके एक साल, एक साल तक चला ये सारा का सारा मैटर। आज आई है सक्सेस स्टोरी उनकी। मेरे पास में जैसे ही राइटिंग में आई तो मैं एकदम से खुशी से ऐसे हो गई कि यार ये तो आप सब लोगों के साथ में मुझे शेयर करनी चाहिए। अगर किसी भी एरिया में देखिए लग रहा है ना आपको कि आपका रिलेशन खराब हो रहा है, ठीक है, तो कभी भी उस रिलेशन को एकदम से ठीक करने पर ना आप जंप मत करो। देखो उस टाइम पर आप क्या होता है ना, आप खुद नेगेटिव होते हो, पैनिक हो रहे होते हो, परेशान हो रहे होते हो, एकदम से जंप करोगे ना तो वो जंप करने के बाद होता क्या ना, ज्यादातर खराब हो जाता है, केस ही खराब हो जाता है, क्योंकि हम उसे ठीक करने की कोशिश कर रहे होते हैं, वहां से उन्होंने कुछ भी बोल दिया या कोई भी नेगेटिव बात हुई, हम एकदम से डाउन हो जाते हैं, हम और ज्यादा नेगेटिव हो जाते हैं। तो उससे बेटर ये होता है कि ऐसे केस में ना हम एकदम शांत हो जाएं, थ्री अवॉइड करें और सेल्फ हीलिंग, Self love पर काम करें। तो इन्होंने जैसे जैसे Self love पर काम करना शुरू किया ना, बॉडी बहुत अच्छी होनी शुरू हो गई, स्किन बहुत अच्छी होनी शुरू हो गई, मतलब मेंटल हेल्थ इनकी इतनी अच्छी शुरू हो गई ना, जैसे जैसे हम सिक्स और सेवन मंथ तक आए थे ना तो तब तक तो ऐसे हो गया था कि एकदम चहक चहक करके बात करना, एकदम रोने से ना चहक चहक करके बात करना। तो ये आप लोग जब अपनी सेल्फ हीलिंग के ऊपर ना प्रॉपर टाइम देते हो ना, थोड़ी सी मेडिटेशन करते हो, थोड़ी सी oponopono प्रेयर दिन में दो बारी करते हो, ग्रैटिट्यूड आप फॉलो कर रहे होते हो, साथ के साथ आप Self love की छोटी छोटी प्रैक्टिसेस कर रहे होते हो, अपने हेल्थ का ख्याल रखते हो, अपने खाने पीने का अच्छे से ख्याल रखते हो, अपनी स्किन का, अपने हेयर का, अपने माइंड का और अपनी ग्रोथ का, जो कि इन्होंने पूरी तरह से छोड़ दी थी। तो हुआ क्या ना, सब तरफ से ये डिप्रेस होने शुरू हो गए। एक तो इतनी मुश्किल से शादी हुई है वो वाली, और वहां से भी नेगेटिविटी आ गई, अभी शादी खराब होनी स्टार्ट हो गई, और अपनी प्रैक्टिस जो थी, जो अपनी प्रिपरेशन थी एग्जाम को लेकर के, वो भी छोड़ दी। तो सब तरफ से डिप्रेस हो गए। अब उस डिप्रेस्ड स्टेज पर हमने क्या किया, उन सारे डिप्रेशन वाली चीजों को एक बार साइड रखा और अब यहाँ पर अपने ऊपर काम करना शुरू किया, क्योंकि वो डिप्रेशन इसको हो रहा है, इस इंसान को हो रहा है, जो कि आप होते हो उस जगह पर, ठीक है। तो यही बात मैंने उनको फोन पर बताई थी और यही सेम चीज मैं आपको बता रही हूँ, जिस पर हमने एक साल तक लगातार काम किया है और फाइनली उनकी कहानी मेरे पास में आ गई है। तो मुझे लगा कि यहाँ पर विद मेथड और किस तरह से आप कंटिन्यू करो, वो सारी चीजें शेयर करना बहुत जरूरी है, ताकि आप, इतना सिंपल है ये, इसको समझ जाओ। और थ्री डी ignore करना थोड़ा डिफिकल्ट हो सकता है, मैं इतना मानती हूँ, लेकिन नामुमकिन नहीं है, है ना? कुछ भी नहीं है इस दुनिया में ऐसा जो नामुमकिन हो। तो अगर आप इस तरह से थ्री डी को ignore करके इन छोटी छोटी चीजों के ऊपर ध्यान रखते हो और थोड़ा पेशेंस बनाए रखते हो। देखिए शुरू के ना दो से तीन महीने इनका पेशेंस पूरा हिला हुआ था, मैं एकदम ऑनेस्टली बता रही हूँ, वो सुनेंगे तो उनको पता होगा कि हाँ स्टार्टिंग के दो तीन महीने बहुत दिक्कत हुई, पेशेंस पूरा हिला हुआ था। पर धीरे धीरे जैसे जैसे हम आगे बढ़ते गए और थ्री डी ignore करते गए, वैसे वैसे वो जो डिवोर्स वर्ड, सेपरेशन वर्ड, वो अपने आप ही सामने से निकलने शुरू हो गए, मतलब खत्म होने शुरू हो गए, वो अपने आप ही रिमूव होने शुरू हो गए, वो हस्बैंड ने वो बातें करनी बंद कर दी। अब फाइनली ये कंडीशन है कि इनकी लव मैरिज एक्चुअली अब लव मैरिज लग रही है, लग रहा है कि वाह यार ऐसी होनी चाहिए लव मैरिज। तो इनके चाचा जी की एक बेटी ने भी आकर के इनको बोल दिया था, लव मैरिज ऐसी तो मुझे करनी है। लेकिन एक साल पहले तक वो क्या कंडीशन थी वो हमें पता थी, लेकिन अभी चाचा जी की बेटी ने, अभी सक्सेस स्टोरी में आप सुनेंगे ये वाली बात भी। तो मुझे खुशी होती है जब आप लोगों की सक्सेस स्टोरीज आती है। मैं सच में बता रही हूँ, मेथड बनाने से ज्यादा, कहीं ज्यादा, हजार गुना ज्यादा खुश मैं तब होती हूँ जब आप लोगों की सक्सेस स्टोरी आती है। तो अब मैंने ये सोचा है कि जब भी सक्सेस स्टोरी से जुड़ करके कुछ ऐसी चीजें आएंगी निकल करके जो मैंने बताई थी और उसे किस तरीके से फॉलो किया गया था और वो चीज़ ने काम कर दिया बहुत अच्छे तरीके से, ये भी मैं आप लोगों के साथ में यहाँ पर शेयर करती रहा करूंगी, ताकि आप लोगों को ज़रूरत ना पड़े कि भाई चलो कॉल लेना है, मत लीजिए, मैं बिल्कुल मना करती हूँ। मैं वीडियोस के अंदर आपको सारी की सारी बात बताती हूँ, एक बात भी नहीं होती है जो मैं छुपाती हूँ, जो कि मैं आपको फ़ोन पर कुछ अलग बता दूँगी, नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है? तो फ़ोन बहुत ही लगे कि बिल्कुल सब ट्राई करने के बाद भी नहीं हो रहा है, तब के लिए है। अदरवाइज़ आप वीडियोस से ट्राई करो। मैं अपने वीडियोस के अंदर हंड्रेड परसेंट अपनी देने की कोशिश करती हूँ। वो एनर्जी, वो वाइब्रेशन, मैं जितनी ईजी लैंग्वेज मेरे से हो सकती है ना, वो मैं हर एक तरीका अपना लेती हूँ, हर एक एग्ज़ाम्पल अपना लेती हूँ कि यार ये इसे मैं कितना आसान कर दूँ कि आपको ये समझ में आ जाए। बिल्कुल एकदम कभी कभार कटोरी, चम्मच, पतीले, किसी किसी भी चीज के उदाहरण लेके आती हूँ, सिर्फ इसलिए ताकि ये कॉम्प्लिकेटेड सी लगने वाली चीज, ऐसा लगता है पता नहीं कितना ही ये अजीब सा है, ये आपको इजी हो जाए और आप अपने डे टू डे लाइफ को करते हुए, मतलब जीते हुए उस चीज को फॉलो कर सको और वो आपके लिए बहुत ज्यादा आरामदायक हो जाए। जैसे कि ये एक मक्खी है, इस मेरे स्टूडियो के अंदर घुस गई है वो, और वो बड़ी देर से डिन डिन, तो मैंने सोचा चलो आप भी सुन लो बातें, ठीक है। तो इस तरीके से आप हीलिंग कर सकते हो। सेल्फ हीलिंग के लिए ho'oponopono प्रेयर स्टार्टिंग में करो, पाँच से दस मिनट अगर मेडिटेशन कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, वो भी करो। Self love में मैंने इनको मेडिटेशन लगवाई थी तो वो इन्होंने की। Hair care, skin care, health care, mind को रिलैक्स करने के केयर और अपनी ग्रोथ यानी कि इनके एग्जाम के प्रिपरेशन और उसके साथ में ग्रैटिट्यूड, ये सब कुछ मैंने लगवाया था। अगर आपकी कोई भी ऐसी कंडीशन चल रही है ना, तो मैं कहूंगी ये सारी चीजों को आप फॉलो करना शुरू करो। थोड़ा सा पेशेंस रखना, पेशेंस जब भी लूज होगा फिर से वापस से ट्रैक पर दौड़ना शुरू कर देना, आपको सफलता जरूर मिलेगी। चीजें कितनी भी खराब क्यों ना हो रही हो, ठीक होनी शुरू हो जाएंगी, ठीक है। अपना अपना रखिए ख्याल, अपना उसकी ढेर सारा प्यार, ताकि आप इंटरैक्ट करें ढेर सारा प्यार। I love you all, tata.